Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम करेंगे issue of shares का नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक जो कि है preliminary expenses. तो ये एक्सपेंसेस कौन से होते हैं? ये वो एक्सपेंसेस होते हैं जो कंपनी बनने से पहले के होते हैं, यानी कि expenses incurred on the formation of company, जो कंपनी बनाने पर खर्चे होते हैं। हम जब कंपनी का इनकॉर्पोरेशन होने से पहले के जो खर्चे करते हैं ना कंपनी को बनाने के लिए, वो preliminary expenses होते हैं। इसके अंदर कौन से कौन से एक्सपेंसेस आते हैं? जो खर्चे हमने किए हैं बनाने के लिए या फिर प्रिंट करवाने के लिए बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स, लाइक हमने कंपनी बनाने से पहले बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर किए होंगे क्योंकि हमें रजिस्ट्रार के पास फाइल करने होते हैं, इसलिए कंपनी का रजिस्ट्रेशन कराने के लिए हमने जो भी डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर किए उन्हें प्रिंट कराया, वो preliminary expenses के अंदर आता है। Then stamp duty and registration of registration fees on these documents, यानी इन डॉक्यूमेंट्स की हमने स्टैम्प ड्यूटी या रजिस्ट्रेशन फ़ीस भी पे की होगी। वो वाली duty payable on authorised capital, यानी कि हमने जब अपनी कैपिटल ऑथराइज कराई कि हम लाइफ टाइम में इतनी कैपिटल टोटल इशू कर सकते हैं, उस पर भी हमें ड्यूटी पे करनी पड़ती है। Then cost of preliminary books, यानी कि हमने जिन भी बुक्स में ये जो एक्सपेंसेस वगैरह इनको मेंटेन किया वो बुक भी हमने परचेज़ की होगी तो उसकी कॉस्ट। और अगर कंपनी ने जो है किसी दूसरी, कोई दूसरा जो बिजनेस चल रहा था उसको परचेज़ किया है तो कंपनी ने उस बिज़नेस के लिए कुछ ना कुछ फ़ीस पे की होगी किसी थर्ड पर्सन को, लाइक अकाउंटेंट या फिर वैल्यूअर को, मीन्स जिसने उस बिज़नेस की वैल्यू का पता लगाया होगा और जिसने उसको बेचने में, मतलब उस बंदे की बेचने में और हमारी ख़रीदने में हेल्प की होगी, उसको उसको भी कुछ ना कुछ पैसे देने पड़ते हैं। It means जब हमारी कंपनी प्रॉपर बनी नहीं है, उसको बनाने में जो खर्चा आ रहा है वो preliminary expenses के अंदर आता है। Then ये बताया हुआ है कि ये जो खर्चा होता है कंपनी बनाने से पहले का होता है। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26 में ये बताया हुआ है कि इस खर्चे को हम राइट ऑफ कहाँ से कर सकते हैं, यानी कौन से प्रॉफिट और लॉस में से हम इसको राइट ऑफ कर सकते हैं। तो ये है कि जिस साल ये खर्चा हुआ है हमारा, उसी साल हमने इसे राइट ऑफ करना होता है। इसको हम सबसे पहले तो security premium reserve account में से राइट ऑफ करते हैं, और अगर वो हमारे पास नहीं है तो statement of profit and loss account में से इसको राइट ऑफ किया जाता है। लेकिन बात यह है कि इसको उसी साल, जिस साल ये हुआ है ना, उसी साल राइट ऑफ कर दिया जाता है। तो नेक्स्ट रहेगा आज का topic entries on issue of shares, यानी कि जब एक कंपनी ने shares issue कर दिए तो उसकी journal entries क्या की जाएगी। तो इसमें सबसे पहले रहेगा entries on receiving of applications, यानी कि हमें पब्लिक से एप्लीकेशन रिसीव हुई है तब हम क्या एंट्री करेंगे। सबसे पहले क्या होता है कि हमें पब्लिक से जो पैसा रिसीव होता है ना, उसे पब्लिक जो है एक बैंक में जमा कराती है कि जो कंपनी का शेड्यूल्ड बैंक होता है। तो उसके लिए एंट्री होएगी bank account debit to share application account. फिर नरेशन लिखी जाएगी कि application money received on dash shares, यानी कि जैसे किसी से 200 शेयर दिए थे उससे हमें एप्लीकेशन मनी रिसीव हुई है, तो 200 शेयर्स पे एट द रेट ऑफ 10 रुपये का एक शेयर था, 10 रुपये का शेयर था, लेकिन एप्लीकेशन मनी उस पर 3 रुपये थी, तो 3 रुपये पर शेयर के हिसाब से हमें एप्लीकेशन मनी रिसीव हुई है।
देन इसी के अंदर रहेगा कि अगर जो हमारी एप्लीकेशन मनी हमें रिसीव हुई है वो शेयर कैपिटल का पार्ट बन जाती है, कंपनी की शेयर कैपिटल के अंदर ऐड हो जाती है ना। इसलिए जब भी डायरेक्टर्स जो है शेयर्स देते हैं ना पब्लिक को, तो जो शेयर एप्लीकेशन मनी हमें रिसीव होती है ना उसको शेयर कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो उसके लिए journal entry क्या आएगी, जो हमें मनी मिली है उसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं हम, तो share application account debit to share capital account. Application money on allotted shares पे जो मिली थी transferred to share capital account में ट्रांसफ़र कर दी है, इसकी नरेशन हो जाएगी। फिर कई बार क्या होता है कि डायरेक्टर्स जो होते हैं ना वो शेयर्स कुछ एप्लीकेंट्स को नहीं देते, यानी कि नहीं दे पाते जब ओवर सब्सक्रिप्शन हो जाता है तो। तो जो एप्लीकेशन मनी होती है ना उन एप्लीकेंट्स की, वो हमें वापस करनी पड़ेगी। तो जब हम उनकी एप्लीकेशन मनी वापस कर रहे हैं तब क्या एंट्री होएगी, share application account debit to bank account. Narration लिखेंगे application money return on unallotted shares, यानी कि जो शेयर्स हमने किसी को दिए ही नहीं उनकी एप्लीकेशन मनी हम वापस कर रहे हैं। देन नेक्स्ट रहेगा एंट्रीज ऑन अलॉटमेंट, यानी कि जब हमने शेयर्स अलॉट कर दिए तब हम क्या एंट्री करेंगे। तो जिन शेयर, जिन एप्लीकेंट्स को हमने शेयर्स दिए हैं ना उनको सबसे पहले हम क्या करते हैं, लेटर भेजते हैं, लेटर ऑफ अलॉटमेंट का। उसके अंदर हम ये, उन्हें ये बताते हैं कि हमने उन्हें कितने शेयर्स दिए हैं और उन शेयर्स पे कितनी अमाउंट अभी ड्यू हुई है, यानी कि कितने रुपए अभी पे करने रहते हैं। जब हम लेटर इशू कर देते हैं ना अलॉटमेंट का, तभी अलॉटमेंट मनी ड्यू हो जाती है और वो शेयर कैपिटल का पार्ट बन जाती है। तो जब अलॉटमेंट मनी ड्यू हो गई तो उसकी एंट्री क्या आएगी, share allotment account debit to share capital account. Narration लिखेंगे amount due on allotment, allotment में पैसा ड्यू है। देन जब हमें अलॉटमेंट मनी रिसीव हो रही है तब हम क्या एंट्री लिखेंगे, bank account debit to share allotment account. Narration लिखेंगे अमाउंट रिसीव्ड ऑन अलॉटमेंट पे हमें पैसा मिल गया, बस इतनी ही लिखेंगे ऑन अलॉटमेंट पर, इतना लिख देंगे। और यहाँ पे एक बात है कि यहाँ पे एंट्री हमने जो है रियल अकाउंट के बेस पे किया है कि हमें पैसे मिल रहे हैं, बैंक का बैलेंस हमारा इंक्रीज हो रहा है, तो debit what comes in credit what goes out, इसलिए हमने बैंक अकाउंट को यहाँ पे डेबिट किया है। देन इसी टाइप से एंट्रीज ऑन फर्स्ट कॉल, तो जब शेयर होल्डर्स को हमने इन्फॉर्म कर दिया कि तुम फर्स्ट कॉल के पैसे पे करो, it means first call due होगी उनकी, तो एंट्री होएगी share first call account debit to share capital account. Narration लिखेंगे फर्स्ट कॉल ड्यू ऑन जितने भी शेयर्स पे ड्यू हुई है सौ शेयर्स पे at the rate of two rupees per share. Then अगर हमें फर्स्ट कॉल मनी मिल गई तब क्या नरेशन होएगी, bank account debit to share first call account. तो नरेशन लिखेंगे फर्स्ट कॉल मनी रिसीव्ड, यहाँ पे भी सेम रियल अकाउंट का रूल लगेगा। इसी टाइप से एंट्रीज ऑन सेकंड कॉल की कर देंगे। जब हमने शेयर होल्डर्स को इन्फॉर्म कर दिया कि तुम सेकंड कॉल के पैसे पे कर दो, इट मीन सेकंड कॉल उनकी ड्यू होगी, तो एंट्री होएगी share second call account debit to share capital account. Narration लिखेंगे सेकंड कॉल ड्यू। देन अगर हमें सेकंड कॉल के पैसे रिसीव हो गए on receipt of second call money, तब हम एंट्री क्या करेंगे, bank account debit to share second call account. Narration लिखेंगे सेकंड कॉल मनी रिसीव्ड। इसी तरह से अगर कोई और कॉल है, थर्ड कॉल या फोर्थ कॉल है, तो उनकी एंट्रीज भी सेम इसी तरह से हो जाएंगी।
अभी तक हमने किया कि जब हम शेयर्स को इशू कर देते हैं तो उसमें डिफरेंट सिचुएशंस में हम जर्नल एंट्रीज क्या करेंगे। हम आ जाता है कि हम इशू ऑफ शेयर कर रहे हैं तो वो किस टाइप से करते हैं, पार पे भी कर सकते हैं, प्रीमियम पे भी कर सकते हैं, तो वो देखते हैं क्या करके। Issue of shares at par, par means जितने का शेयर है, यानी कि जितनी उसकी फेस वैल्यू है, लाइक एक शेयर दस रुपये का है और हमने उसे दस में इशू कर दिया तो वो तो होता है issue of shares at par, यानी कि फेस वैल्यू पे ही इशू कर दिया। जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं, हाँ एग्जाम्पल जो मैंने अभी बताया इसमें भी वही दिया हुआ है, it is said that the share has been issued at par पर इशू किया गया। अब जैसे कि इसको हम समझते हैं कि एग्जाम्पल के थ्रू, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है हमारे पास कि पवन लिमिटेड ने एप्लीकेशन इनवाइट की तीस हज़ार शेयर्स की, दस रुपये का एक था, तो उस पर पेमेंट हमें कैसे रिसीव होती है, तीन रुपये एप्लीकेशन पे, तीन रुपये अलॉटमेंट पे, दो रुपये फर्स्ट कॉल पे, देन दो रुपये फाइनल कॉल पे। पब्लिक ने सारे शेयर्स अप्लाई कर दिए। इसमें यह बताया हुआ है कि सारे जितने भी शेयर्स हमने इशू किए उस पर अलॉटमेंट और कॉल के पैसे हमें टाइमली रिसीव हो जाते हैं। देन आगे बताया हुआ है शेयर इशू एक्सपेंसेस जो हैं हमारे आठ हज़ार रुपये हुए और चार हज़ार रुपये के शेयर्स जो है हमने प्रमोटर्स को दे दिए उनकी सर्विसेज के लिए। तो अब इसकी जर्नल एंट्री देखते क्या आएगी। सबसे पहले है कि हमें एप्लीकेशन मनी रिसीव हुए तीन रुपये, तीस हज़ार शेयर्स पे तीन रुपये के हिसाब से एप्लीकेशन मनी रिसीव हुई है। तो यहाँ पे एंट्री होएगी bank account debit to equity share application account, तीस हज़ार को तीन से मल्टीप्लाई किया नब्बे हज़ार आ गया। देन यहाँ पे नरेशन लिखी है मनी रिसीव्ड ऑन एप्लीकेशन पे। फिर हमने जो एप्लीकेशन मनी रिसीव हुई है इसको शेयर कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर किया, equity share application account debit to equity share capital account, ये पूरी की पूरी अमाउंट ट्रांसफर कर दी। देन नरेशन लिख दो transfer of application money to share capital account. इसके बाद जो अलॉटमेंट में देखो तीन रुपये रिसीव हुआ है तीस हज़ार रुपये के हिसाब से, तो equity share allotment account debit to equity share capital account, पहले तो ये ड्यू हुई है अलॉटमेंट मनी नब्बे हज़ार की। Then bank account debit to equity share allotment account, ये हमें रिसीव हो गया, अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड, पूरे के पूरे पैसे ये रिसीव हो जाते हैं। देन फर्स्ट कॉल के पैसे ड्यू होंगे, कितने होंगे ड्यू, यहाँ पे हमने मंगाया दो रुपये फर्स्ट कॉल पे, तीस हज़ार शेयर्स पे दो रुपये, साठ हज़ार ड्यू होंगे। तो equity share first call account debit to equity share capital account, साठ हज़ार ड्यू हो जाएंगे, फिर हमें मिल जाएंगे। तो bank account debit equity share first call account, narration लिख दो साठ हज़ार रुपये। फिर फाइनल कॉल जो है वो भी इन्होंने दो रुपये की की है, ये नहीं फाइनल कॉल दो रुपये की की है, तो वहाँ पे लिखेंगे पहले उस फाइनल कॉल को ड्यू करेंगे, equity share final call account debit to equity share capital account साठ हज़ार रुपये। देन वो पैसे हमें रिसीव हो गए, bank account debit to equity share final call account साठ हज़ार रुपये। उसके बाद इसमें बताया हुआ है कि हमने शेयर इशू एक्सपेंसेस किया आठ हज़ार रुपये के, ये आठ हज़ार रुपये के एक्सपेंसेस किए हुए हैं, इसकी एंट्री होएगी share issue expenses account debit to bank account, क्योंकि यहाँ पे हमारा बैंक का बैलेंस कम हुआ है आठ हज़ार रुपये से। देन हमने क्या किया था, चार हज़ार रुपये के शेयर्स जो है प्रमोटर्स को दे दिए, तो वो भी हमारा खर्चा हो गया, क्योंकि हमने उनको इसलिए इशू किया ना, उन्होंने हमारी कंपनी बनाने में हेल्प की थी, तो ये भी खर्चा हो गया। Incorporation cost account debit to equity share capital account चालीस हज़ार रुपये, क्योंकि हमारे शेयर कैपिटल अकाउंट में से ये पैसे कम हो जाते हैं शेयर्स वाले, तो इसलिए ये हम उसको क्रेडिट करेंगे और हमारा खर्चा इसलिए इनकॉर्पोरेशन कॉस्ट को डेबिट किया। देन इसकी नरेशन लिखेंगे fully paid shares issued to promoters को इशू कर दिए फॉर their services के लिए। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है कि अगर हमने शेयर्स जो है वो premium पे इशू किया है, premium पे इशू करने का मतलब है कि जितनी शेयर्स की फेस वैल्यू है ना उससे ज़्यादा पे हमने शेयर्स इशू किया है। जैसे एग्जांपल के लिए एक शेयर दस रुपये का है और हमने उसे बारह रुपये में इशू कर दिया, तो यहाँ पे दो रुपये जो है premium हो गया। और कंपनी जो शेयर्स इशू करती है ना premium पे, उस पर कोई रिस्ट्रिक्शन यानी कि कोई रोक नहीं होती। हमें इशू shares issue करने पे जो premium रिसीव होता है ना वो कंपनी का कैपिटल प्रॉफिट होता है और इसको जो है एक अलग से अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। उस अकाउंट का नाम क्या होता है, क्या बोलते हैं उस अकाउंट को, security premium reserve account. इस अकाउंट को हम जो है इसके अंदर शो करते हैं कंपनी का जो premium का प्रॉफिट होता है, और इसको हम बैलेंस शीट में इक्विटी एंड लाइबिलिटीज़ के हेड के अंदर रिजर्व एंड सरप्लस का एक पॉइंट होता है उसके अंदर इसको शो किया जाता है। एक ना मोस्टली बच्चों का एक कन्फ्यूजन रहता है कि हम security premium लिखे हैं, security premium reserve account लिखे एंट्री करते हुए। तो एक नॉर्मली बेसिकली देखें तो कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन 52 इंटू वन के अंदर ये दिखाया हुआ है कि जो अमाउंट होती है ना premium की हमें जो रिसीव होती है शेयर्स के ऊपर, वो बेसिकली तो security premium account के अंदर क्रेडिट की जानी चाहिए, लेकिन कंपनीज एक्ट 2013 के शेड्यूल थर्ड के अंदर जो है एक हेड दिया हुआ है security premium reserve. तो स्टूडेंट्स जो है मतलब बच्चे जो है वो journal entry करते हुए इन दोनों में से किसी भी टर्म का यूज़ कर सकते हैं, कोई भी गलत नहीं होगी। Security premium account का भी कर सकते हैं, security premium reserve account का भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों एक ही रहेगा, इसमें कोई वो दिक्कत नहीं है। उसके बाद है कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन 52 इंटू टू के अंदर क्या बताया हुआ है कि जो security premium reserve के हमें पैसे रिसीव हुए यानी कंपनी का जो प्रॉफिट है ये रिजर्व वाला, इसको हम किस किस चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसको हम preliminary expenses जो थे कंपनी बनाते टाइम जो होता है उसको राइट ऑफ करने के लिए खर्च कर सकते हैं, या फिर कंपनी ने अपने शेयर्स या डिबेंचर्स इशू करते हुए जो भी खर्चा किया है कमीशन का, डिस्काउंट का, उसके लिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं राइट ऑफ करने के लिए। अगर कंपनी ने बोनस शेयर्स इशू किया अपने शेयर होल्डर्स को तो उसके लिए भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं इस premium को उनको इशू करने के लिए। देन अगर कंपनी जो है डिबेंचर्स पे premium पे करना पड़ रहा है कंपनी को, तो उस खर्चे के लिए भी कंपनी इस premium को यूज़ कर सकती है। उसके बाद कंपनी अगर अपने ही शेयर्स वापस बाय बैक कर रही है, कंपनी ने अपने शेयर किसी को इशू कर दिए, फिर उसको जरूरत पड़ी तो उसने अपने खुद के शेयर्स वापस बाय बैक कर लिए, उसकी सिचुएशन अच्छी हो गई, तो वहाँ पे भी कंपनी इस रिजर्व का यूज़ कर सकती है। तो इससे नेक्स्ट टॉपिक हम इससे अगली वीडियो में करेंगे। आज के लिए इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.